यह देखिए, इसमें बहुत यह अच्छा से filling हुई है, आप चाहें तो filling कम या ज़्यादा कर सकते हैं. Hello friends, स्वागत है आपका Cardio Kitchen में, मेरा नाम है Manisha, आज हम बनाएंगे cheesy egg paratha, यह एक healthy breakfast है, और फटा-फट बनके तयार हो जाता है, तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe, लेकिन recipe स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे request है, अगर आप हमारे वीडियो को YouTube पे देख रहे हैं, तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe करें, और अगर आप इसे Facebook पर देख रहे हैं, तो प्लीज हमारे page को follow करें, तो अब चलिए time नवेस्ट कर चीजी एक पराठा बनाना, इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 6 एक लिये हैं, सबसे पहले हम एक्स को fold लेते हैं, यह मैंने सभी एक्स को fold लिया है, अब हम इसको अच्छे से mash करेंगे, यह देखिए एक को मैंने mash कर लिया है, अब हम चलते हैं, गैस की तरफ और की फिलिंग बनाने के लिए मैंने पैन को गैस पर रख दिया है, इसमें मैंने डाला है, half tablespoon oil, oil गरम हो गया है, अब मैं इसमें सबसे पहले दालूंगी, यह जो एक को हमने फेटा था, इसमें साथ में मिलाऊंगी, थोड़ा सा नमक, नमक अभी हम पूरा नहीं मिला रहे हैं अभी आदा हम बाद में मिलाएंगे, साथ में ही दालूंगी थोड़ी सी लाल मिर्सी, लाल मिर्सी भी अभी मैंने पूरी नहीं दाली है, आदी हम बाद में दालेंगे, अब इसको हम लगातार चलाएंगे, इसको लगातार चलाते हुए हम low to medium flame पे इस तरह से पकाएंगे, यह देखिए थोड़ा फड़ा गाड़ा हो गया है, लेकिन हमें इसको बिलकुल पूरा सूप में तक पकाना है, यह देखिए इसमें पानी बिलकुल सूप गया है, आप कोशिश करेगा जितना इसका पानी सुखा सके, उतना हमें पूरी तरह से सुखाना है, अब मैं गैस क फ्लेम को बंद कर दूँगे और इसको बॉल में निकाल दूँगे, इसको मैंने बॉल में निकाल दिया है, अब हम एक चम्मत से इसको थोड़ा थोड़ा क्रश कर देंगे, यह मैंने इसको क्रश कर लिया है, अब हम प्राठा त्यार कर लेते हैं, प्राठा त्यार करने के लि अब मैं इसमें दालूँगी एक के फिलिंग, सबसे पहले हम दालेंगे इसमें ये एक, साथ मैं दालूँगी थोड़े से बारीक कटे हुए प्याज, थोड़े से बारीक कटे हुए हरी मिर्ची, थोड़े सा हम दालेंगे नमक, नमक याद रखे हमने पहले भी दाला है, और लास्ट में इसमें हम उपड़ से डालेंगे चीज, आप कोई भी चीज यूज़ कर सकते हैं, फिलिंग के लिए यूज़ होने वाली सभी चीज़े मैंने इसमें डाल दी हैं, अब हम इसको फोल्ड कर लेते हैं, फोल्ड करने के लिए इस तरह से हम चारों तरफ से इसको पैक करेंगे, इस तरह से इसको उपर से बंद कर देंगे, अब थोड़ा सा आटा डरस्ट करेंगे, और इसको पराठे की जैसे मोटी थिकनेस का हम बेल लेंगे, यह पराठे की जैसे मोटी थिकनेस का मैंने इसको बे पराटा हमने बनाया था इसको तर्वें पर दालूंगी अब इसको हम थोड़ा सा सिखने देंगे उसके बाद इसको हम टर्न करेंगे यह नीचे से सिख गया है आप मैं इसको टर्न कर लेती हूँ ये देखिए एक साइड से सिख गया है इसी तरह से हम दूसरी साइड से भी सिख ने देंगे ये देखिए नीचे से भी सिख गया है अब इसके उपर हम थोड़ा सा ओईल लगाएंगे और इसको वापस से हम टर्न करेंगे इस तरह से थोड़ा सदबाते हुए इसको हम सेकेंगे अब दूसरी साइड पर मैं थोड़ा सवय लगा दूँगी और इसको फिर से हम टन कर लेते हैं यgeon देखिए अच्छे से सेक गया है एसी तरह से दूसरी साइड से भी हम इसको सेक लेते हैं यह दोनों साइट से अच्छे से सिख गया है, अब मैं गैस की flame को बंद कर दूँगी, और इसको plate में निकाल लूँगी, यह पराठा मैंने बना कर तियार कर लिया है, अब हम इसको cut कर लेते हैं, यह पराठे को मैंने cut कर लिया है, यह देखिए, इसमरे बहुत अच्छे से filling ह हुई है आप चाहें तो फिलिंग कम या जादा कर सकते हैं यह जो फिलिंग बची है इसको मैं तब यूज़ करूँगी जब मुझे पराटे गरम-गरम सर्व करने होंगे आप भी चाहें तो इसको बाद में यूज़ कर सकते हैं आप यह रेसिपी जरू ट्राय कीजिएगा औ आपको यह रेसिपी कैसी लगी अगर आपको यह रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करें और अपने फैमली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें तो चली अब मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ थैंक्यू